हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? कमेंट में बताएं कि आप सब कैसे हैं। आप सभी को गुड मॉर्निंग। आप वीडियो को जरूर अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें। आज आप सभी के लिए लेकर आए हैं हिंदी व्याकरण का संधि विच्छेद, विलोम शब्द और पर्यायवाची शब्द और उपसर्ग से मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी उपयोगी है। और ऑब्जेक्टिव जैसे कि आप सभी का साठ ऑब्जेक्टिव प्रश्न रहता है, जिसमें फिफ्टी ऑब्जेक्टिव का आंसर देना रहता है, तो उसमें से बहुत सारा क्वेश्चन रहता है। तो फिफ्टी क्वेश्चन रहता है तो केवल सब्जेक्टिव क्वेश्चन से थोड़ी हो जाएगा, इसलिए आप सभी से हिंदी व्याकरण से भी बहुत सारा क्वेश्चन रहता है, जो कि यह पहले से ही सीरीज चल रहा है। तो अगर आपने इसका पिछला वीडियो वाला नहीं देखा है तो जाकर वीडियो देख ले, बहुत ही काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और इसमें हम बात करेंगे संधि विच्छेद की। तो आप सभी को सबसे पहले बता दें कि संधि विच्छेद है क्या। तो संधि विच्छेद उसे कहते हैं दो शब्दों के मिलकर संधि विच्छेद बनता है, जैसे सम जोड़ धी, या आप इसे इस तरह भी परिभाषित कर सकते हैं कि दो शब्द मिलते हैं तो पहले शब्द की अंतिम ध्वनि और दूसरे शब्द की पहली ध्वनि आपस में मिलने में जो परिवर्तन लाती है, जो आपस में मिलती है पहले शब्द की अंतिम ध्वनि और दूसरे शब्द की पहली ध्वनि मिलकर आपस में जो परिवर्तन लाती है उसे ही संधि कहते हैं। अर्थात संधि किए गए शब्दों को अलग अलग करके पहले की तरह करना ही संधि विच्छेद कहलाता है। तो यह हुआ संधि विच्छेद का परिभाषा। और इसके बाद आप सभी को बताएंगे कि विलोम शब्द किसे कहते हैं। विलोम शब्द तो आप सभी को पता ही होगा कि जिसका उल्टा, जैसे कि सुख का दुख, यही सब विलोम शब्द हो गया। तो इसके बाद पर्यायवाची शब्द आप सभी को पता ही होगा कि पर्यायवाची शब्द किसे कहते हैं। जैसे कि आप सभी को पूछ देगा गणेश का पर्यायवाची शब्द लिखे, तो गणेश का पर्यायवाची शब्द पूछ देगा, तीन दे देगा, दो दे देगा या एक दे देगा, चार ऑप्शन दे देगा, उस तरह उसका पर्यायवाची करना है। और उसके बाद जान लेते हैं उपसर्ग किसे कहते हैं। तो उपसर्ग क्या है कि उप जोड़ सर्ग, यानी इसका अर्थ यह हुआ कि किसी शब्द के समीप आकर नया शब्द बनाना है। जो शब्दांश शब्दों के आदि में जुड़कर उनके अर्थ में कुछ विशेषता लाते हैं उसे ही उपसर्ग कहते हैं। तो जो शब्दांश जुड़कर उसके शब्द में कुछ विशेषता लाते हैं उसे ही उपसर्ग कहते हैं। तो यह आप सभी का उपसर्ग हो गया। तो यही इसी से हम क्वेश्चन देखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम संधि विच्छेद से क्वेश्चन देखेंगे। तो यहाँ पर आप सभी का फर्स्ट नंबर क्वेश्चन आप सभी के सामने आ गया है। और प्रश्न क्या कर रहा है कि व्यायाम का संधि विच्छेद क्या है। तो व्यायाम का संधि विच्छेद क्या है, तो आपके पास चार विकल्प दिया गया है। जैसे ए में दिया है व्यय जोड़ याम, और बी में दिया है वी जोड़ याम, और सी में दिया है वया जोड़ आयाम, और डी में दिया है बया जोड़ याम। तो आपके पास दस सेकेंड है, दस सेकेंड में आप सभी को आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। तो I hope कि आपने इसका आंसर कर दिया होगा। तो इसका आंसर क्या होगा, तो इसका आंसर आप सभी को बी नंबर ऑप्शन अगर किए होंगे तो बिल्कुल राइट आंसर है बी नंबर ऑप्शन। बी जोड़ याम ही व्यायाम का संधि विच्छेद हुआ, इसका यही संधि विच्छेद हुआ बी जोड़ याम, इसका बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। आप सभी को याद कर लेना है, इसका बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। तो फिर इसका अगला प्रश्न यहाँ पर है कि पूछ रहा है कि दो में पूछा गया प्रश्न है, आप सभी को विशेष ध्यान देना है सभी प्रश्न पर, ऐसा ही आप सभी के ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछ सकता है। फिर इसका अगला प्रश्न यहाँ पर है कि नीरव का संधि विच्छेद कीजिए। तो नीरव का संधि विच्छेद कीजिए, आप जल्द से जल्द कमेंट बॉक्स में इसका आंसर दीजिए। आपके सामने दस सेकंड का टाइम है। अगर आपको लगता है कि थोड़ा सा और टाइम लेने के लिए तो आप वीडियो को रोक भी सकते हैं, रोक कर इसका आंसर कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। तो चलिए आपका टाइम शुरू हो रहा है। तो I hope कि आपने इसका आंसर कर दिया होगा। इसका आंसर आप सभी को बी नंबर ऑप्शन कर किए हैं तो बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। नीरव का संधि विच्छेद क्या होगा तो न्यू जोड़ र होगा। आप सभी को यहाँ पर हर्षई और दीर्घई में ध्यान देना होगा, यहाँ पर हर्षई और दीर्घई में ध्यान देना होगा, इसलिए इस पर आप सभी ज़्यादा फोकस करें। नीरव का संधि विच्छेद क्या होगा तो न्यू जोड़ र होगा। इसका बी नंबर ऑप्शन अगर किए हैं तो बिल्कुल राइट आंसर है। फिर इसका अगला प्रश्न यहाँ पर है कि दीपावली का संधि विच्छेद क्या है। तो दीपावली जैसे कि आप फिलहाल में बीता है, ये आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस पर आप विशेष फोकस करें, क्योंकि जो भी नियरेस्ट जो कुछ बीता रहता है या जो कुछ आने वाला रहता है, इससे आपके बोर्ड एग्जाम में प्रश्न रहता ही है, तो आप इस पर ज़्यादा फोकस करें। तो दीपावली का संधि विच्छेद आप ही को करना है। जल्दी से आप कमेंट में बताएं कि इसका संधि विच्छेद क्या होगा। जैसे कि आप सबके सामने चार विकल्प दिया गया है, तो आप सब जल्दी से कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताएं। तो आपका टाइम अब शुरू होता है। तो I know कि आपने इसका आंसर कर दिया होगा। तो इसका आंसर अगर आपने ए नंबर ऑप्शन किया है तो बिल्कुल राइट आंसर है। तो आप इसी तरह आंसर करते जाइए, इसका ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। दीपावली का संधि विच्छेद क्या होगा तो दीप प्लस आवली दीपावली होता है। इसका ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। आप सभी को याद कर लेना है, अगर याद नहीं है तो ये सभी को आप सभी को याद कर लेना, और इसी मेथड पे आप सभी का प्रश्न रहने वाला है। बहुत सारे परिभाषित शब्द को आप सभी को देख लेना है। फिर इसका अगला प्रश्न यहाँ पर है कि परीक्षा का संधि विच्छेद करें। तो परीक्षा का भी संधि विच्छेद करने के लिए यहाँ पर दे दिया गया, तो ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स में करें। तो आपका टाइम अब शुरू हो रहा है। तो अगर आपने इसका आंसर बी नंबर ऑप्शन पर किया होगा तो बिल्कुल राइट आंसर है। परीक्षा का संधि विच्छेद क्या होगा तो बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। परिजोड़ इच्छा, परीक्षा का संधि विच्छेद यह होगा। तो आप सभी से बार बार कह रहे हैं कि इस पर आप सभी को हर सही दीर्घई और उसके बाद यहाँ पर बड़ी ई छोटी ई पर ध्यान देना है। इस तरह नहीं कि यहीं पर देखिए और ये दोनों मिलता जुलता है, तो इस तरह आप सभी को नहीं कर देना है। इसलिए इसका right answer B number option होगा और बिल्कुल राइट आंसर है। आप सभी को अगर याद नहीं है तो याद कर लेना है। परीक्षा का राइट आंसर क्या होगा परिजोड़ इच्छा, इसका संधि विच्छेद क्या होगा परिजोड़ इच्छा, परीक्षा का संधि विच्छेद हुआ। फिर इसका अगला और लास्ट प्रश्न संधि विच्छेद से लेकर आ रहे हैं, और लास्ट प्रश्न यह है कि लंबोदर का संधि विच्छेद करिए। यह बार बार पूछ चुका है, यह दो हज़ार सोलह में पूछा है और उसके बाद यह अठारह में भी पूछा है, तो इस पर आप सभी को विशेष ध्यान देना है। लंबोदर का संधि विच्छेद क्या होगा, तो जितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था जो कि संधि विच्छेद था सभी को मैंने दो चार क्वेश्चन था जो कि बार बार आता है सभी को क्लियर करने की कोशिश किया हूँ। तो यहाँ पर इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में बताएं, लंबोदर का संधि विच्छेद क्या होगा।
I know आप सभी ने इसका आंसर कर दिया होगा। इसका आंसर अगर आपने बी नंबर ऑप्शन पर किया है तो बिल्कुल राइट आंसर है और आप सभी को इसी तरह आंसर करना है। लंबोदर का संधि विच्छेद क्या होगा? लंब जोड़ उदर, यही लंबोदर का संधि विच्छेद होगा। अगर प्रश्न पूछे कि लंबोदर का संधि विच्छेद क्या है तो आप सभी को लंब प्लस उदर ही लंबोदर का संधि विच्छेद हो सकता है। और या इस तरह भी पूछ सकता है कि लंब प्लस उदर का संधि विच्छेद करें तो आप सभी को लंबोदर लिखना है। इस तरह भी आपका प्रश्न पूछ सकता है। तो इसका बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है, आप सभी को याद कर लेना। और ये भी बोर्ड मॉडल प्रश्न है। तो आप सभी से पांच क्वेश्चन था जो कि संधि विच्छेद से था। अब आप सभी के लिए यहाँ पर विलोम शब्द से प्रश्न लेकर आए हैं और ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आप सभी को देख लेना है कि इससे किस तरह का प्रश्न आता है। तो मुख का विलोम शब्द क्या है, तो ये भी, और ये सिंपल सा प्रश्न है, तो आप कमेंट में जरूर इसका आंसर करें। इसका टाइम हम आप सभी के लिए पांच सेकेंड का रखते हैं। पांच सेकेंड में इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर करें। तो इसका राइट आंसर आपने क्या किया है? अगर आपने सी नंबर ऑप्शन किया है तो यह बिल्कुल गलत आंसर है। इसका सी नंबर ऑप्शन नहीं होगा। मुख का विलोम शब्द क्या होगा? विमुख होगा। इसका डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। अगर आपने किया है तो बिल्कुल राइट आंसर है और आप सभी को इसी तरह इसका आंसर करना है। इसका ये भी बोर्ड मॉडल आप सभी के लिए प्रश्न है और इसका डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। अगर आपने किया है मुख का विलोम शब्द क्या होगा तो विमुख होगा। इसका डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। और फिर इसका अगला प्रश्न यहाँ पर है और यहाँ पर प्रश्न क्या कर रहा है कि अनादर का विलोम शब्द, तो अनादर का विलोम क्या होगा? तो यहाँ पर आप सभी के लिए चार विकल्प दिया गया है और इस और आपका टाइम शुरू होता है अब। तो I know कि आप सभी ने इसका आंसर कर दिया होगा। अगर आपने इसका बी नंबर ऑप्शन किया है तो बिल्कुल गलत आंसर है। अनादर का विलोम शब्द क्या होगा? आदर होगा। इसका सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर। अगर अनादर का विलोम शब्द पूछे तो क्या करना है? आदर करना है। इसका सी नंबर ऑप्शन पर बिल्कुल टिक मारना है। उसके बाद आप सभी को जहां पर भी अनादर का शब्द दिखे, सी नंबर पर दिखे, बी नंबर पर दिखे, जहां पर दिखे उस पर टिक करना है। उसके बाद आगे बढ़ना है। यह प्रश्न इस तरह भी पूछ सकता है कि आदर का विलोम शब्द बताएं, तो आदर का विलोम शब्द क्या होगा? तो अनादर होगा। इस तरह भी प्रश्न पूछ सकता है। तो उसके उसके बाद आप सभी को टिक करना है और आगे बढ़ जाना है, क्योंकि फिफ्टी क्वेश्चन आप सभी का ऑब्जेक्टिव रहने वाला है। तो इसी सबसे प्रश्न रहेगा, तो आप सभी को इस पर विशेष फोकस करना है इस सभी पर। और उसके बाद यहाँ पर अगला प्रश्न यह है कि आस्तिक, आस्तिक का विलोम शब्द क्या होगा? तो आप सभी को घर पर सुने ही होंगे क्या कहा जाता है आप सभी को। तो इस पर आंसर दिया गया है ऑप्शन में, क्या आंसर होगा आप सभी कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। इसका भी आप सभी के पाँच सेकंड का टाइम शुरू होता है।
तो I know कि आप सभी ने इसका आंसर तुरंत ही कर दिया होगा। इसका बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। आस्तिक का विलोम शब्द क्या होगा? नास्तिक होगा, जो कि आप सब घर में सुनते ही होंगे। तो इसका बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। आस्तिक का विलोम शब्द क्या होगा? नास्तिक होगा। इसका बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। पूछ सकता है नास्तिक का विलोम शब्द क्या होगा, तो आप सभी को जहां पर भी आस्तिक दिखे उस पर टिक करना है, उसके बाद आगे बढ़ जाना है। तो विलोम शब्द से इतना ही क्वेश्चन था, ये तो आप सभी को आता ही होगा, इसलिए इससे ज़्यादा क्वेश्चन नहीं लिए हैं। अब बात करते हैं आप सभी को पर्यायवाची शब्द से। पर्यायवाची शब्द से आप सभी का क्वेश्चन लेकर आए हैं कुछ। तो यहाँ पर देख लीजिए पर्यायवाची शब्द से किस तरह का क्वेश्चन रहेगा आपके बोर्ड एग्जाम में और कैसा कैसा क्वेश्चन रहने वाला है। तो अब ये देखिए, मोती का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? तो मोती का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? तो पर्यायवाची शब्द ये अब तीन चार लिखने के लिए पूछ रहा है, मगर इसमें से आप सभी को एक ही पर्यायवाची शब्द बताना है, इसका क्या आंसर होगा। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर क्या होगा, तो आप कमेंट बॉक्स में इसका आंसर जरूर करें। तो इसका पर्यायवाची शब्द क्या होगा मोती का? तो आपका टाइम स्टार्ट होता है दस सेकेंड का। तो इसका राइट आंसर अगर आपने सी नंबर ऑप्शन किया है तो बिल्कुल राइट आंसर किया है। मोती का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? तो सीप होगा। इसका सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। आप सभी को याद कर लेना। तो ऐसा ही इसका प्रश्न पूछने वाला है, मोती का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? तो सीप होगा। फिर इसका अगला प्रश्न यहाँ पर है कि आकाश का पर्यायवाची शब्द क्या है? तो आकाश का आकाश का पर्यायवाची शब्द क्या है? तो यहाँ पर चार विकल्प दिया गया है, जैसे ए में दिया है अनल, बी में दिया है पाताल, और सी में दिया है अंबर, और डी में दिया है अज्ञेय। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो आप पांच सेकंड में इसका आंसर दें। तो I know कि आप सभी ने इसका आंसर कर दिया होगा। अगर आपने इसका सी नंबर ऑप्शन किया है तो बिल्कुल राइट आंसर है। आकाश का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? अंबर होगा। इसका सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। और इसका आंसर क्या होगा? तो अंबर होगा। इसका सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। फिर इसका अगला प्रश्न यहाँ पर है, और प्रश्न क्या कर रहा है कि गणेश का पर्यायवाची शब्द क्या है? तो गणेश का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? तो यहाँ पर आप सभी का चार विकल्प दिया गया है और आप सभी को कमेंट बॉक्स में इसका आंसर करना है। तो आपका टाइम शुरू होता है अब। तो अगर आपने इसका आंसर ए नंबर ऑप्शन किया है तो बिल्कुल राइट आंसर है। गणेश का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? तो गजानन होगा। इसका ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। आप सभी को याद कर लेना है। फिर इसका यहाँ पर दो तीन पर्यायवाची शब्द पूछ सकता था, यहाँ पर यहाँ पर दे देता था, लंबोदर भी दे देता तो यह भी होता, उसके बाद यहाँ पर गजराज भी दे देता तो यह भी होता, मगर यहाँ पर तीन चार पर्यायवाची शब्द हो सकता था। यहाँ पर गजान गजानन दिया है इसलिए इसका यही एक ही आंसर दिया गया है, तो एक ही आंसर होगा। फिर इसका अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि निर्जन में कौन सा उपसर्ग है। अब आप सभी का उपसर्ग से प्रश्न हो गया, पर्यायवाची शब्द से आप सभी का ऐसा ही प्रश्न पूछने वाला है, तो आप सभी को इसी तरह आंसर देना है। आपको कोई भी डाउट या कंफ्यूजन हो तो आप वीडियो में कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम बताने की कोशिश करेंगे। उसके बाद यहाँ पर अब बात कर लेते हैं उपसर्ग से। उपसर्ग से आप सभी का कैसा प्रश्न रहने वाला है। तो यहाँ पर निर्जन में कौन सा उपसर्ग है, तो आप सभी को इसका आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में करना है। तो आप सभी को टाइम देते हैं दस सेकेंड का।
तो इसका आंसर आपने क्या किया है, तो आप सभी को उच्चारण इसका करना है निर। देखिए उच्चारण करने में निर्जन हो रहा है, तो आप सभी का इसका आंसर क्या होगा, तो आप सभी को पता ही होगा डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। निर्जन का उपसर्ग क्या होगा, तो निर होगा। जहां पर आप सभी को हर्षई और दीर्घई में देख लेना है, यह नहीं होगा, इसलिए आप सभी को देखकर बी नंबर ऑप्शन पर शुरू में दिखा तो इसी पर टिक नहीं कर देना है, आप सभी को पूरा ऑप्शन देख लेना है और उसके बाद यहाँ से आप सभी को मिला लेना है और जो आंसर दिखेगा उस पर टिक करना है, इसलिए इसका डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। यहाँ पर उच्चारण करते ही आप सभी को पता चलेगा निर्जन हो रहा है, तो यहाँ पर उच्चारण कीजिएगा तो निर आगे आ रहा है, उसके बाद जन आ रहा है, जर आ रहा है, तो इसलिए निर्जर होगा, इसका डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। फिर इसका अगला क्वेश्चन यहाँ पर है और प्रश्न क्या कर रहा है कि निस्तेज में कौन सा उपसर्ग है, तो ये आप सभी को बता दें कि यह 2018 का प्रश्न है। अगर आपसे आपके पास क्वेश्चन बैंक है तो आप सब देख सकते हैं, ये भी 2018 का है और ये भी 2018 का है और उसके बाद ये भी प्रश्न है जो कि 2018 में पूछा गया। तो तीनों प्रश्न जो कि आप सभी के लिए लेकर आए हैं, तो तीनों प्रश्न 2018 में पूछ चुका है और यह 2021 में आप सभी का एग्जाम होने वाला है, तो यानी दो साल का गैप हो रहा है, तो पूछने का चांस पूरा बन रहा है, इसलिए सब प्रश्न को लेकर आए हैं, तो आप सब इस पर विशेष फोकस करें। तो निस्तेज में कौन सा उपसर्ग है, तो आप सभी के सामने चार विकल्प दिया गया और आपका टाइम शुरू होता है अब। तो अगर आपने इसका आंसर सी नंबर ऑप्शन किया है तो बिल्कुल राइट आंसर किया है। निस्तेज में कौन सा उपसर्ग है, तो निस उपसर्ग है। जैसे कि आप सभी को बोला है निस्तेज, यहाँ पर उच्चारण करना है निस्तेज, यानी निस आ रहा है, तो इस पर आप सभी को देख लेना है। यहाँ पर आप सभी को सी नंबर ऑप्शन इसलिए हो रहा है क्योंकि यहाँ पर आपका उपसर्ग होगा, यहाँ पर यहाँ पर है उपसर्ग, तो यह कंप्यूटर में नहीं आ रहा था इसलिए इस पर टाइप नहीं हो पाया। जैसे कि बिंदु हो गया या स्वर्ग हो गया, ये सब नहीं आता है टाइप करने में, इसलिए नहीं टाइप हो गया। यहाँ पर इसका आंसर ये हो जाएगा, इसमें नहीं था इसलिए इसका आंसर यह नहीं होगा, इसमें यह था इसलिए इसका सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। फिर इसका अगला प्रश्न यहाँ पर है और प्रश्न क्या कर रहा है कि बुढ़ापा में कौन सा उपसर्ग है, तो बुढ़ापा में कौन सा उपसर्ग है, तो आपके सामने चार विकल्प यहाँ पर दिया गया और आपका टाइम अब स्टार्ट होता है। बुढ़ापा में कौन सा उपसर्ग है, तो आप इसका उच्चारण कीजिएगा बुढ़ापा, तो यहाँ पर उपसर्ग क्या है, तो यहाँ पर पा है इसका, यहाँ पर ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर। अगर आपने ए नंबर ऑप्शन किया है तो यह बिल्कुल राइट आंसर है और आप सभी को यहाँ पर चौदह प्रश्न हो गया।
अब बात कर जो कि।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन, ये नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए और इसका आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में करना है। यह पिछले जो कि मैंने आप सभी से पर्यायवाची शब्द से प्रश्न किया था उसका है। यहाँ पर प्रश्न क्या है कि गंगा का पर्यायवाची शब्द क्या होगा, तो गंगा का पर्यायवाची शब्द क्या होगा, तो आपके पास चार विकल्प दिया गया है और इसका जो भी राइट आंसर होगा आप सभी को कमेंट बॉक्स में करना है। जैसे ए में दिया है कि नदी, बी में दिया है पवित्र और सी में दिया है जल और डी में दिया है भागीरथी। तो इसका जो भी राइट आंसर होगा आप सभी को कमेंट बॉक्स में इसका आंसर करना है। आपको कोई भी डाउट या कंफ्यूजन हो तो आप वीडियो में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दे और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं इसके नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।